नमस्कार, वेलकम इन बैस्टिक इंग्लिश स्कूल, मैं डॉक्टर मोनसरदा डूडी चितरकार, मेरे साथ में कलाकार बिकानिर के जाने मने अधित्य विशा, अभी अपने जो कल बात की थी छापा पदत्री की, प्रिंट मीडिया की, तो प्रिंट मीडिया के अंदर सेट प्रिंटिंग है, या चापा प्रिंटिंग जिसको बोलते हैं, या पुरानी जो मशीनों से प्रिंट लेते थे, ये अपने जो साधी के कार्ड वगरा सबते थे, तो इस परकार का प्रिंट मीडिया के अंदर जो है, ये सारा जो मैटर है, वो मैंने कल आपको जान करी दी कि प्रिंट बिना मशीन के भी कैसे ले सकते हैं, और प्रिंटिंग के जरिए इसको आगे कैसे बढ़ाया जा सकता है, कलाकारों के लिए छोटे बचों के लिए और बड़ों के लिए ये जो बड़ी कलास के बच्चे हैं, और आगे जो MFA, Master of Fine Art and BFA, Bachelor of Fine Art, अभी MBA और BVA ह हो गया है, MBA Master of Visual, जिसको चक्षुष कला से समंदित है, और चक्षुष कला में जो देखते हैं, उसको बनाने की जो प्रैक्टिस है, वो मैं अभी आपको रोज मर्रा बता रहा हूं, ये सभी कलाएं जो हैं विजुष के अंदर आती है, तो इसमें आगे जो फैसंड डिजा प्रैनिंग के अंदर कल वाला जो मेटर था, उसमें ड्रेश डिजाइन में बहुत बढ़िया काम आ सकता है, प्रिंट के अंदर, तो आप कोई भी ड्रेश, जिस पे मोर पांक जैसे चापनी आपको, तो आप मोर पांक उस पे चिकनी जो बटर पेपर बताया, उस पे चाप है इस परकार के, तो मैं आज उससे आगे की बात करूँगा, मेरे में पास में अभी वेस्ट मैटिरियल, जिसको अपने बोलते हैं, वेस्ट मैटिरियल से क्या क्या बन सकता है, खूब शरी चीज़ें आगे आने वाले कलासों में, और पोर्ट पेंटिंग और दूसरी जो हैं, चोटे-चोटे अलग-लग वेस्ट मैटिरियल से कैसे क्या बना सकते हैं, लेकिन आज मैं लाया हूँ आपके लिए एक थर्मा कोल जो है, ये शीट है, ये लंबे समय से पेंटिंग में जैसे काम कर रहे हैं, और उसमें थर्मा कोल भी कई बार यूज लेते हैं, कुछ स थर्मा कोल आते हैं, उसको भी आप फैंकिये मत, उसको आप यूज ले सकते हैं, किस प्रकार से यूज ले मैं आपको अभी इसका एक डेमो अभी देऊंगा, कि वेस्ट थर्मा कोल से आप क्या-क्या बना सकते हैं, थर्मा कोल के बारे में अभी जो बात कर रहे हैं, मैं वे कर सकते हैं और जो चाको सबजी के अंदर जो काम में लेते हैं उसके अंदर जो फंदर की तरह जो होते हैं तो उसको भी आप रगड के उसमें और अलगा काम में लेके और बाद में जो थोड़ा बहुत उसमें जिक जिक रहे तो आप इसको इस रेजमाल से 120 नंबर या 130 नंब उससे भी आप उसको रबिंग करके और साफनेस दे सकते हैं देखिए ये कटिंग वेस्टेज से ये मोटा थर्मा कोल है छोटी सी जो एक चीज बनानी है जैसे आपने फ्लॉवर बनाना हो तो एक आप ड्रो करें पत्ती को उसके बाद में इस पत्ती को बड़ी साफदानी से आतमे लगे नहीं छोटे बच्चे जो है वो पेपर कटर बड़ों से कटवाले पास में अगर बेठे हो तो कटिंग की जो काम है वो बड़ों से करवाए और बाद में जो पेश्टिंग का और जो कलर का का काम है उसमें कचकते हैं तो इस परकार का जो है ये एक निकाल लें छोटा सा ये थिक में दो जो है इंची और डेड इंची एक इंची में शीटे जो आती है थर्मा कोल की उसमें भी इसमें आप जो है ये अलग अलग छोटे छोटे निकाल सकते हैं इसमें से खूब सारे पतले इसमें से अलग जो है ये छोटे छोटे कर सकते हैं इसके बाद में एक छोटा सा ओटुकड़ा इसमें से लीए इसको फिर आप एक गोले में काटिए किसी भी रूम को सजा ना हो कहीं भी डेकोरेशन करना हो आपको या जो छट डिजाइन हम करते हैं थर्मा कोल की आजकल जो है रूप के अंदर जो है डिजाइन है ये इस परकार के जो आईडियाज है बहुत काम आते हैं और आपका कमरा गरम नहीं हो उपर छट पे यदि कोई कमरा है और वो गरम हो रहा है तो इस प्रकार के ये जो सीटे हैं उसको चिपका के और उस पे आप शोखडी जैसा कुछ बना के और उसमें ये इस प्रकार के जो फ्लॉर बता रहा हूं वो चिपका के डिजाइन बना सकते हैं एकदम सफेद कलर में मारबल जैसा जो है या आपके प्योपी जैसा जो प्रवाव है वो आपका थर्मा कॉल शीट से ये देखिए ये आप गोल इसमें से भी अलग अलग गोल काटिए ये आपके काम आएंगे बाद में दूसरे जो फूल बनाओगे ये जो आपको दिख रहा है जिक जैक इधर जो टेड़ा मेड़ा उसको आप अलका सा रेज माल कीजिए ये देखिए अब मैं इससे जो आपके पास में जो ग्लू गन होती है जो चिपकाने वाली ग्लू गन है उससे आप इस परकार का इसको पीछे से चिपकाने का इस्थान बनाएं ये और इसको इस परकार से पैस्ट करें आप इसमें चार पंखुडियों वला और छे पंखुडियों वला जितना भी आप साहे वो बना सकते हैं इसको खिशका सकते हैं यह यह देखिए इसको परकार की जो है फ्लॉवर्ड डिजाइन जो है अलग अलग परकार के जो डिजाइन है मैं अभी कटिंग्स में जैसे यह देखिए यह डिजाइन देखिए आप इसमें कटिवी तो यह बार बार अगर आप यूं लगाएंगे चारों तरफ तो एक बहुत बढ़िया जो है डिजाइन बन सकती है किशी भी मूर्थी के पीछे इस ताइप की जो है खूब शारी डिजाइन ने काटके गोला बनाए एक गोला काटें और उस पे यह राउंड में चिपका के और उस पे जो चमकी आती है इसको जो है उस पे डाल दे चमकी अलग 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 चमकी को जिसे golden color है यहां पे शिलूर color है यहां पे golden color है और उसको फैटिकोल से लगाके और उस पे चमकी उसको डाल सकते हैं तो यह पीछे जो मूर्तिया है पाटा लड़ू गोपाल जैसे आप बनाते हैं घर पर रखते हैं लड़ू गोपाल जैसे तो लड़ू गोपाल जी के लिए ये इस प्रकार के जो है छोटे छोटे ये टूटेंगे नहीं बहुत ज़्यादा मजबूत है क्योंकि ये लगबग एक इंची की शीट यहां चिपका के और इस प्रकार का जो है ये देखिए मैं आप दिखा रहा हूँ ये जो डिज़ाइन है ये पाटे की आप डिज़ाइन देवें और इस पे इस प्रकार के फ्लॉवर भी आप चिपका सकते हैं बराबर इसको जो है डिजाइन देखे और उस पर कुछ डिजाइन के कपड़े या ठिकने पूरा देखे इसको और उस पर आप जो है मखमली कपड़ा लगा के और सम्की वगरा लगा के उस पर लड़ू गुपाल को बिठा सकते हैं तो यह आसन जैसा कुछ जो है आपका तैय रोजाएगा घर पे ये वेश्टेज हैं इनमें लकडी का प्रव्चा नहीं करके ठर्मा कोल का जितने भी आपके घर पे वेश्टेज पड़ें वेश्ट घर्मा कोल जो आप बाहर पहंकते हैं उसको बहुत सुन्दर डंक से आप गर में सेजावट की जो चीजे हैं छोटी-छोटी वो बना सकते हैं जैसे आपने मैंने ये एक वेस्ट टुकड़ा पड़ा था इसका कागज का आईवरी शीट का और ये वेस्ट हरमा कोल था उससे ये देखिए ये एक लटकने वाली आप छत में जैसे इसको लटका के और कोछिस परकार के पक्षी जो है उसको भी बना सकते हैं जैसे मैंने इसको उड़ते वे बताया ये मुमेंट होगा इसमें ये जो दागा है ये छोटा बिना दिखने वाला प्लास्टिक का एक दागा बजार में मिलत है तो ये भी आप यूज लें इसमें और ये इस परकार का काम करें छोटे बच्चे जो वेस्टेश से बनाते हैं तो उसमें ये देखिए मैं फ्लॉर जो है उनके रूम का डेकोरेशन करने के लिए जो बच्चों का रूम है उसको डेकोरेट करने के लिए कलर्ड जो गमले है अलग अलग या छोटा वीम या इस परकार के जो करेक्टर है ये भी थर्मा कोल में आप छोटी छोटी डिजाइने करके और आप उसको इसमें तबदिल कर सकते हैं तो ये ये भी इस परकार का जो है एक ये जैसे संसाओ कोई भी परकार का आपके पास में पड़ा हो जैसे ये मेरे पास में लकडी का है तो उसको भी आप यहाँ इस परकार से रखके और इसको ये इसको जब कटिंग करके और जैसे ही ये तीन चार तरह के इसमें से निकाल सकते हैं बार बार कहीं चिपका नहों तो इसको बार बार रखके और उस परकार से इसको चिपका सकते हैं color use लेने का जो तरीका है वो ये है कि ये water color है इसमें oil color काम नहीं आएंगे इसमें oil color जैसे आप डालोगे ये sheet का जो ये अंदर का हिस्षा है वो अंदर चला जाएगा ये sheet जो है damage हो जाएगे अंदर से तो इसमें जो है outline marker से भी दे सकते हैं circle pencil ने जो आती है उसको आप छोड़ सा गीला क्यरके और उससे भी आप इसमें जो है circle pencil से भी shedding दे सकते हैं pastel color जो है pastel color उसको यूज लेके उसके उपर जो है आप fixer कर सकते हैं इसमें तो ये थर्मा कोल में हैं जो color लगाने की technique है वो ज्यादा तर लोग जो है color लगाते समय उसमें oil color या lincid oil या इस परकार के तेल ये जो color है वो डालने के बाद में ये damage हो जाता है यहां से इसका प्रभाव ये तेजाब जैसा काम करता है तो ये अंदर से खड़ा पड़ जाएगा आपके तो इसमें आप water color acrylic color pastel color और दूसरी जितने भी जल रंग है जो जल के माद्यम से जो है गुलते हैं उस रंगों को जो है आप इसको कपड़े के जो color आते हैं जो आपके शाड़ी color में ये जो रंगने वाले काम में लेते हैं इस परकार के color market में मिल जाते हैं acrylic color इसमें सबसे बढ़िया रहता है ताकि उस पर कुछ fixer करने की आउसकता नहीं है और वो सुन्दर भी लगेगा और समक भी है उसमें तो छोटे बचे इस परकार का प्रियोग मेरे साथ करें कभी मैं आपको set design का जो है पूरा set design करने का जो काम है वो भी मैं आपको इस class के दोरानी कभी बताऊंगा कि छोटे set थर्मा कोल में आप background कैसे बना सकते हैं और इस परकार के सजावजी जो चीज़ें सजावट करने की वो भी आप कैसे बड़ी संख्या में जो है निर्मित कर सकते हैं तो इस से आगे का जो class है उसको मैं एक और विधा है जिसके बारे में बात करूँगा कि जो आप stencil काटते हैं जो आप stencil को use लेते हैं चापने के लिए उसको गर पे अलग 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 परकार के stencil डिजाइने ये बनाने की जो विधी है वो आप किस परकार से जो है एक कागज से अलग अलग परकार के stencil बना सकते हैं उसको चाप सकते हैं बिना machine के बिना spray जो है उसके machine के तो केवल तुथ बुरुष से और इनसे अलग अलग परकार के stencil के designs में आपको बताऊंगा धन्यवाद